Hello viewers, welcome back to the channel again. आज मैं Noise Colorfit वर्ल्ड के एक इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में डिस्कस करने वाला हूं। जैसा कि आपने थंबनेल देख के भी आपको पता चल गया, इसके battery consumption means battery backup. तो देखिए, बैटरी बैकअप के रिलेटेड मैंने ऑलरेडी एक वीडियोस बनाई है कि मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस है इस वॉच के थ्रू, Noise Colorfit Pulse के थ्रू, उसमें मुझे किस तरह के बैटरी बैकअप एक सिस्टम मिल रही है, वो सारी चीज़ मैंने जो है उस वीडियो में शेयर कर दी है, आप उसे वहाँ से देख सकते हैं। फिलहाल अब हम आ जाते हैं इसके बैटरी बैकअप के बारे में। अगर आपका जो वॉच है वो अगर आपको बैटरी बैकअप नहीं दे पा रहा है जितना आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं या फिर जितना कंपनी ने एडवर्टाइजमेंट में दिया हुआ है, सो उसके लिए आपको क्या करना है। तो देखिए, यहाँ पे मैं कुछ ऐसे रीजंस आपको शेयर करूँगा जिसके थ्रू जो है आपका वॉच जल्दी बैटरी बैकअप जो है इसका ड्रेनिंग सिस्टम ज़्यादा हो जा रहा है, मतलब ड्रेन हो जा रहा है, जल्दी खत्म हो जा रहा है, एंड क्या क्या आप कर सकते हैं जिसके थ्रू आपका बैटरी बैकअप वो मिल सकता है, ठीक है। सो मेक श्योर वीडियो अगर अच्छी लग रही हो तो इसको लाइक शेयर, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो देखिए, सबसे पहले जो इसका रीज़न है जो कि आपका स्क्रीन रेजिंग, ठीक है। जैसे कि जितनी बार ये स्क्रीन आपकी रेज हो रही है तो कुछ कुछ स्पेशल सिनारियो में जैसे कि जितनी ज़्यादा बार ये वेकअप होगी तो उससे जो ज़्यादा आपका जो है बैटरी बैकअप यहाँ पे कंज्यूम होता है, तो उसमें आपकी बैटरी जल्दी ड्रेनिंग सिस्टम जो है वो आपके यहाँ पे हो जाएगा। सेकंड जो मेन इसका रीज़न है, ये जो हार्ट रेट आप यहाँ पे देख रहे हैं ना, तो हार्ट रेट में क्या होता है कि कुछ कुछ जगहों पे ऑटो हार्ट रेट कोई कोई जो है पर्सन्स अपने ऑटो हार्ट रेट को लगा करके यहाँ पे रखते हैं। तो उस कुछ कुछ सिनारियों में जो अगर आप उसको ऑटो हार्ट रेट को ऑन करके रखते हैं तो उस टाइम पे ये प्रॉब्लम जो है आपको थोड़ा फेस करना पड़ सकता है कि आपका जो है ड्रेनिंग का जो है सिस्टम है वो यहाँ पे आपको थोड़ी जो है ज़्यादा यहाँ पे ड्रेनिंग जो हो जाएगी और आपका बैटरी जो है ज़्यादा यहाँ पे इस तरह से कंज्यूम हो जाएगा। सेकंड जो है ऑप्शंस, जैसे कि मैंने अभी इसके बारे में बताया, यहाँ से आप जो है ऑटो हार्ट रेट ये वाले ऑप्शंस को जो है इसको ऑफ करके रखेंगे तो उसमें आपको जो है थोड़ी बैटरी बैकअप आपको ज़्यादा मिलने के चांसेस है। नेक्स्ट जो इसके है पावर कंज्यूमशन, जैसे कि इंक्रीज, मतलब जो आपका जो स्क्रीन, जैसे कि यहाँ पे आपने स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे आपके जो पावर कंज्यूमशन है ना डिस्प्ले की, वो आपको यहाँ पे डिपेंड करती है। लाइक डीम वन पर रखते हैं तो थोड़ी ज़्यादा आपको बैकअप मिलेगी, दो पर रखते हैं तो थोड़ी कम, तीन पर रखते हैं तो वो थोड़ी ज़्यादा आपका कंज्यूम होगा, बैटरी जो है कंज्यूमशन है वो थोड़ा यहाँ पर ज़्यादा हो जाता है। तो ये दो तीन चीज़ें थी जिसके थ्रू ये बढ़ती है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या कर सकते हैं कि आपको जो बैटरी का जो कंजप्शन है या फिर जो ड्रेनिंग है उसको कम करने के लिए, तो देखिए सबसे पहले कि आप यहाँ पे इसको ऑफ करके रखें, ये जो हमारा auto H R monitor disabled इसको करके रखे हैं तो ये थोड़ा आपको लंबा जो है बैटरी बैकअप देगा, ठीक है। सेकंड है कि आप अपने एप्लीकेशंस में जा कर के इसके जितने भी नॉइज़ के नोटिफिकेशन, ऐप नोटिफिकेशन है, जो भी अनवांटेड है, सिर्फ जो जिसकी ज़रूरत है उसी को आप रखें यहाँ पे, like call, message, WhatsApp etcetera, इसी को भी ऑन रखें। बाद बाकी जितने जो आपकी नोटिफिकेशन है उसको डिसेबल कर दें, उससे जो है वो आपका हो जाए जो थोड़ा ज़्यादा बैकअप मिलेगा।
सेकेंड वन जो है मैं कहूँगा आपका सेटिंग्स में जा कर के आपका वेक टू रेज, ये जो रेज टू वेक का ऑप्शन है इसको आप ऑफ रख सकते हैं। जैसे कि आपको पता होगा कि कोई भी अगर मतलब जब भी वॉच अगर रिस्ट पे पहनते हैं तो इसको जब आप इस तरह से रेज करते हैं तो जो वो वॉच जो है ऑटोमेटिक यहाँ पे वो जलने लगती है। जैसे कि अभी मैं पहना नहीं हूँ इसलिए वो ऑप्शन नहीं हो रहा है, इसके ऑलरेडी वीडियोज़ में दिखाया हूँ। वेक टू रेज मतलब जब भी आप इस तरह वॉच को उठा करके आप घड़ी को टाइम देखना चाहेंगे तो वो आपको जो ऑटोमेटिक यहाँ पर लाइट जलेंगे। अब इन केस में क्या होता है कि जब भी आपको ज़्यादा वर्क कर रहे हैं तो जितना भी आपका हैंड रेज होगा इस तरह से घूमेगा, स्विमिंग एक्सेट्रा हुआ, रनिंग हुआ, इस टाइम में कुछ में क्या होता है कि रेज टू वेक में ज़्यादा आपकी जो है ये डिस्प्ले बार बार जलेगी तो उस टाइम पे ये आपका बैटरी कंजम्पशन ज़्यादा हो सकता है। तो ये कुछ आपके स्टेप्स थे जिसको आप फॉलो करके like auto heart rate etcetera या फिर डिमिंग लाइट ये और जो है वेक टू रेज ऑप्शन, ये सबको अगर आप कम करते हैं या फिर जो है इसे ऑफ रखते हैं तो आपको बैटरी बैकअप ज़्यादा मिल सकती है। तो उम्मीद करता हूँ आपको बैटरी वीडियो आपको पसंद आएगी तो उसको लाइक करें, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसके रिलेटेड और भी बहुत सारी वीडियोज़ हमने बनाई है चैनल पर, तो आप उसको जाकर के वॉच आउट कर सकते हैं। So till now thanks for watching video.